नमस्कार हम जनकारी देंगे वेट लिफ्टर केपसूल की विशे में इसे लेने से क्या benefit है क्या side effect है पूरा जनकारी देंगे हमारे वीडियो को लास्ट तकवस से रखें और यहां चैनले में नए हैं सस्क्राइब नहीं किए सस्क्राइब पॉस से कर लें क्योंकि हेल्थ ट् यह आउर्वेदिक केपसूल है इसे चाहे तो कोई भी ले सकता है लेडिस हो या जैनस हो खोई वी से यूज कर सकता है वेट लिफ्टर केपसूल को इसे लेने से क्या फायदार होता है आपका वजन बहुत कम है आप बहुत दुबले पतल है आप मोटा होना चाहते हैं तो आपके लिए है ये केपसूल, आप कोई भी काम कर रहे हैं, ठक जा रहे हैं, या आपका सरीर बहुत पतला है, आप मोटा होना चाहते हैं, या जीम कर रहे हैं, अपने बाड़ी को हेल्थी मनाना चाहते हैं, तो आप अपने बाड़ी को हेल्थी मना सकते हैं, इस केपसूल को कि आपका भूख नहीं लग रहा है यानि आपकी पीट की पाचन करीए सई नहीं हो रहा है आप खाने का दिल नहीं कर रहा है कि आप खाने पा रहा है सई सी पच नहीं रहा है तो इसे ठीक करता है वेट- στη आतों हैं आपको कोई काम करने मंन नहीं लग रहा है आपको बहुत दिक्कत हो रहा है जरुक बना सकते हैं इस केपसुल का पुरूब करके baik और 10 से 15 दिन तब ही यूज़ करेंगे आपके सरीर में बदलाव दिखने लगेगा यानि आपका सरीर धीरे धीरे हेल्थी होने लगेगा आप वेट लिफ्टर केप्सुल का लगतार 7-8 महिना 7-8 महिना आप चाहें तो एक साल भी प्रयोग कर सकते हैं अपने बारी को हेल्थी बनाना है तो आप इस केप्सुल का प्रयोग करके अपने बारी को हेल्थी बना सकते हैं वेट लिफ्टर केप्सुल को लेकर करके तो आप जब भी चाहें ले सकते हैं कोई भी मौसम में ले सकते हैं इसे आपको बहुत अच्छाट बहुत लगेगा तभी आपका वजन बढ़ पाएगा यानि कि आपको जब यह केपसुल लेना है यानि कि यूज करना है तो आपको बहुत अच्छे अच्छी फोजन करना है और ज्यादा फोजन करना है जितना भूख लगे आप खाना खाएं तभी आपका विट बढ़ पाएगा आपका फूख लग रहा है और जो कि खाना कम खा रहे हैं तो विट नहीं बढ़ेगा यानि कि आपको पूरा पीट खाना खाना होगा तभी आपके बॉडि में बदलाव आएगा और आपका वोजन बढ़ेगा ता आप वोजन मढ़ाना चाहते हैं तो आप वेट लिफ्टर केप्सूल का प्रयोग करके अपने वोजन को बढ़ा सकते हैं आप कोहीं भी ले सकते हैं हर मेडिकल इस्टूर में मिल जाता है आप कहीं भी ले सकते हैं और आप इसे ले करके अपने बारी को हेल्थी बना सकते हैं तो आपको इसे प्रियोग कैसे करना है आपको प्रियोग करना है इसे एक केप्सुल भोजन करने के बाद सुबह और एक केप्सुल भोजन करने के बाद सामको ले सकते हैं फिर से दूसरे महिने में आप लेंगे दिन में एक ही केप्सुल एक दिन में एक केप्सुल एक दिन में कम स्वम दो महिना तब उसके बाद से आपको एक दिन गैप करके एक केप्सुल लेना होगा एक दिन गैप करके एक केप्सुल लेना होगा आपको ऐसा ही करके लेना होग यहां इस तरह लें और डायरेक्ट छोड़ेंगे तो आप जब लेंगे वसी साब से आप चाहें तो बंद कर सकते हैं अपने खाने को कम नगरें अप खाना खाते रहें अपने वाड़ी को भलते बनाएं और को भी जनकारी चाहिए तो कमेंड करके पूछ सकते हैं कोई भी आपने जीकी डाक्टर से अवस रहे लें तब इस केपसूल का प्रियोग करें फिर मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में नमस्कार